नमस्कार दोस्तो टेकिन हिंदी चैनल में आपका स्वागत हैं दोस्तो वाटसब ने वाटसब पेमेंट फीचर लॉंच कर दिया है वाटसब से पेमेंट कैसे करते हैं ये हम आपको इस वीडियो में स्टेप बाइ स्टेप बताएंगे तो दोस्तो अगर आपने हमारे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लिजे और बिल आइकन को भी प्रेस कर लिजे और अल नोटिफिकेशन सेलेक्ट कर लिजे तो दोस्तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिए तो चले दोस्तो वीडियो को शुरू करते हैं तो दोस्तो सबसे पिल आप WhatsApp को अपडेट कर लिजे तो दोस्तो हमने WhatsApp को अपडेट कर लिया है तो चले हम WhatsApp को उपन कर लेते हैं WhatsApp को open करने के बाद यहाँ पर three dot पर क्लिक करें, इसके बाद यहाँ पर payment पर क्लिक कर दिजे, इसके बाद यहाँ पर add payment method पर क्लिक करें, यहाँ पर आप अपना bank select कर लिजे, जो आपके mobile number से link है, तो चलिए मैं यहाँ पर अपना bank select कर लेता हूँ, bank select करने के बाद यहाँ पर verify your phone number तो यहाँ पर हमारा phone number यहाँ से verify करना है verify sms पर click करे यहाँ पर allow कर दिजे यहाँ पर जो mobile number आपके bank से link है वो यहाँ से आप select कर लिजे और sms verify करने के लिए उसमें 1 रुपे minimum balance होना चाहिए तो मैं यहाँ से अपना air tail select कर लेता हूँ यहाँ पर हमारा 1 रुपे balance कर चुका है तो यहाँ पर मैं cancel कर देता हूँ यहाँ पर हमारा setup complete हो चुका है तो यहाँ पर done पर click कर दिजे तो यहाँ पर हमारा bank add हो चुका है तो यहाँ से हम back कर देते हैं इसके बाद पेमेंट सेंट करने के लिए आप यहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक करे इसके बाद यहाँ पर पेमेंट पर क्लिक करे यहाँ पर न्यू पेमेंट पर क्लिक करे यहाँ पर आप UPI ID से पेमेंट कर सकते हैं और यहाँ पर किसी भी QR कोड को स्कैन करके आप यहाँ से पेमेंट कर सकते हैं तो चले हम यहाँ पर UPI ID से पेमेंट कर देते हैं तो यहाँ पर Send to a UPI ID पर क्लिक कर दीजे तो चले मैं यहाँ पर अपना UPI ID एंटर कर देता हूं इसके बाद यहाँ पर verify पर click करे यहाँ पर आप amount enter कर दीजे जो आप भेजना चाते हैं तुम यहाँ पर 100 rupees enter कर देता हूँ इसके बाद यहाँ पर click कर दीजे यहाँ पर enter upi pin पर click करे अगर आपने upi pin नहीं बनाया है तो आपको i button पर यहाँ पर description में हमारा वीडियोज मिल जाएगा वो वीडियोज देखकर आप upi pin बना सकते हैं तो चलिए मैं यहाँ पर अपना upi pin ने एंटर कर देता हूँ upi pin एंटर करने के बाद हमारा payment successfully complete हो चुका है दोस्तो और एक दूसरे तरीके से आप whatsapp से payment बेज सकते हैं आपको जिसे payment करना है उसके चार्ट में जाएंगे और यहाँ पर attachment पर क्लिक करिए और यहाँ पर आपको payment का option मिल जाएगा यहाँ पर क्लिक करिए अगर वो whatsapp payment यूज कर रहा है तो like करे, share करे और चैनल को subscribe करे और bell icon को दबा दीजिए और all notification सेलेक कर लीजिए दोस्तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद